तो सभी को जय हिंद, मैं जुवेश कुमार स्वागत करता हूं आपका defence adda 247 पर। और आज हम Indian Territorial Army और SSB Head Constable के लिए मॉक टेस्ट नंबर टू करने जा रहे हैं। तो सभी का welcome है, जल्दी से सभी लोग सेशन के साथ जुड़िएगा और सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करेगा। तो ध्यान रखिएगा, इंडियन आर्मी की जो territorial army, Indian territorial army का एग्ज़ाम आपका 26 सितंबर को है, तो इससे ये रिलेटेड आपके कुछ जीके के क्वेश्चंस हो गए। यही आपका जो सेम है आपका SSB Head Constable, उसमें भी आपको उतना ही ये बेनिफिशियल रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। और I hope सभी को मेरी आवाज़ साफ सुनाई दे रही हो, तो ज़रूर बता दीजिएगा क्या मेरी आवाज़ आप सभी को साफ सुनाई दे रही है, इसकी कंफर्मेशन ज़रूर दे दीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज के सेशन को हम। ओके, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अर्थशास्त्र किसके द्वारा लिखा गया है? चाणक्य, कालिदास, हर्षवर्धन या वत्सायन? देखिए, कालिदास जो है, कालिदास को बोला जाता है शेक्सपियर ऑफ इंडिया। अगर कभी क्वेश्चन पूछा जाए कि भाई शेक्सपियर ओके ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, तो कालिदास को शेक्सपियर ऑफ इंडिया कहा जाता है। कालिदास ने कई सारी बुक लिखी हैं, जिसमें आपका आता है अभिज्ञान, ठीक है, शाकुंतलम, अभिगाम, अभिज्ञान शाकुंतलम, ठीक है। और एक और इसकी बुक पूछी जा, इनकी बुक पूछी जाती है मालविका अग्निमित्रम, ठीक है, मालविका अग्निमित्रम, ये इनकी बुक पूछी जाती है। कालिदास जो थे ये किसके दरबार में या किसके नवरत्न में थे? तो कालिदास जो थे एक रूलर होता था गुप्ता डायनेस्टी का, जिसका नाम था चंद्र चंद्रगुप्त चंद्रगुप्त सेकंड विक्रमादित्य, ठीक है, चंद्रगुप्त सेकंड विक्रमादित्य के नवरत्न होते थे। और चंद्रगुप्त सेकंड विक्रमादित्य की जो आत्मकथा है यानी बायोग्राफी है, जिसका नाम है देवी चंद्रगुप्तम, देवी चंद्रगुप्तम, ये भी आपकी किसने लिखी है? कालिदास जी ने लिखी है। अर्थशास्त्र, ये नाम इसका अर्थशास्त्र है, लेकिन ये आपका जो बुक है ये पॉलिटिकल रिलेशन पे बेस्ड है। किस पे बेस्ड है? पॉलिटिकल रिलेशन पे बेस्ड है। तो शिप्रा, कुणाल तिवारी, आयुषी, सभी को भाई जय हिंद। चलो, ये बुक नाम इसका अर्थशास्त्र है, लेकिन ये आपका किस पे बेस्ड है? पॉलिटिक्स या पॉलिटिकल रिलेशन पर ये बेस्ड है बुक। किस पे बेस्ड है? पॉलिटिकल रिलेशन पर ये बुक बेस्ड है। इसको लिखने वाले का नाम है चाणक्य। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? चाणक्य। चाणक्य को हम कौटिल्य के नाम से भी जानते हैं। चाणक्य को हम विश्व चाणक्य को हम विष्णु गुप्त के नाम से भी हम जानते हैं, ठीक है, विष्णु गुप्त के नाम से भी हम जानते हैं। चाणक्य का नाम विष्णु गुप्त भी था, कौटिल्य भी था। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या है? Option number A. Harshvardhan, इन हर्षवर्धन आपका एक आखिरी हिंदू रूलर था। हर्षवर्धन के बारे में ये है कि इनके इन, इनको क्या बुलाया जाता था? शिलादित्य। खैर चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। रजिया सुल्तान जो पहली महिला थी जो दिल्ली सल्तनत की गद्दी पे बैठी थी, उसके कौन से आपकी डायनेस्टी से उसका रिलेशन था? चलो देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। अजय सिंह गुड मॉर्निंग, जल्दी से बताओ क्या हो सकता है? मामूल्क, खिलजी, स्लेव या सैयद वंश? जल्दी से बताइएगा इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। अब देखो यहाँ पे ना कुछ चीज़ें समझिएगा। जो दिल्ली सल्तनत काल है, ठीक है, मेडिवल पीरियड में दिल्ली सल्तनत काल है, इसमें हम फाइव डायनेस्टीज को पढ़ते हैं। सबसे पहले आती है स्लेव डायनेस्टी। स्लेव डायनेस्टी इस वजह से कहा जाता है कि इसमें जो पहले जो ज़्यादातर थे वो क्या थे? गुलाम थे। बाद में जो आज़ाद हो गए उन्हें मामुल्क भी बुलाया जाता है। उन्हें क्या बुलाया जाता है? मामुल्क भी उन्हें कहा जाता है। तो ये स्लेव डायनेस्टी है। स्लेव डायनेस्टी के बाद आपकी खिलजी आती है, ठीक है। खिलजी डायनेस्टी के बाद आपका तुगलक डायनेस्टी आती है। तुगलक डायनेस्टी के बाद आपका आ, सैयद डायनेस्टी आती है चौथे नंबर पर, ठीक है, सैयद। और सैयद डायनेस्टी के बाद आपका पाँचवें नंबर पर लोधी डायनेस्टी आती है, ठीक है। फिर लोधी डायनेस्टी का जो आखिरी रूलर था इब्राहिम लोधी, वो पानीपत की पहली लड़ाई लड़ता है किसके साथ? बाबर के साथ। और इस लोधी डायनेस्टी के ख़त्म हो जाने के बाद, दिल्ली सल्तनत ख़त्म होने के बाद भारत में मुग़ल एम्पायर, मुग़ल शासन की शुरुआत होती है। तो यहाँ पर जो है, अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि स्लेव डायनेस्टी भी दे रखा, मामूल, तो इसमें से आपका ऑप्शन नंबर ए भी हो सकता है और बी भी हो सकता है, क्योंकि स्लेव डायनेस्टी को ही मामूल डायनेस्टी भी कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, स्लेव डायनेस्टी या मामूल डायनेस्टी ये आपका 1206 से आपका 1290 तक रही, यानी टोटल 84 इयर्स तक इसने रूल करा। इसकी जब से सबसे पहली जो फाउंडेशन थी वो किसने करी थी? कुतुबुद्दीन ऐबक, जो मोहम्मद गौरी का गुलाम था, लेकिन बाद में स्वतंत्र हो गया, ठीक है। फिर इसके बाद इसका दामाद इल्तुतमिश, ठीक है, इल्तुतमिश गद्दी पर बैठता है, जो पहले ऐबक का गुलाम था, लेकिन बाद में ये भी क्या हो गया, स्वतंत्र हो गया और उसका दामाद बन गया। इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान, ठीक है, इल्तुतमिश की बेटी थी रजिया सुल्तान, जिसने 1236 से 40 तक दिल्ली सल्तनत की सुल्तान की टाइटल बनी थी। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए और सी दोनों ही हो सकते हैं। ओके, ऑप्शन नंबर ए और सी। खिलजी डायनेस्टी इसका आंसर नहीं है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। गुलाम वंश को मामूल्क वंश भी बोलते हैं। मामूल्क क्या होता है? जो पहले गुलाम था बाद में इंडिपेंडेंट हो गया। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से आ, नदियों में किस नदी का उद्गम स्थल भारत क्षेत्र में नहीं है? चलिए बताइएगा इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। ओके, लेट्स सी, देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कौन देता है। और सेशन को लाइक शेयर जरूर करेगा। देखो इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आते हैं पूरे प्रॉपर। तो आप बताओ दोस्तों कि निम्नलिखित में से नदियों में से किस नदी का उद्गम स्थल भारतीय क्षेत्र में नहीं पड़ता है? जरा देखें कौन देगा, देगा इसका आंसर। और सेशन को ना यार आज थोड़ा शेयर जरूर करो आप, ताकि और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को यहाँ पे इनवाइट करो। ओके, उन्हें बताओ अगर आपको अच्छा करना है तो जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Let's see, option number B देखते हैं। देखो इंडिया का मैप बताता हूँ और यहाँ पे आपको बताने की कोशिश करता हूँ। तो इंडिया का छोटा सा मैप थोड़ा बनाना पड़ेगा समझाने के लिए आपको। एक सेकेंड, इस क्वेश्चन को थोड़ा छोटा कर देते हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा छोटा कर देते हैं। ओके, अब सही रहेगा। अब देखो यहाँ पे इंडिया का एक मैप बना रहा हूँ, उसमें आपको समझाऊंगा मैं, और एक बार में ही सारी नदियाँ आपको याद हो जाएंगी। ठीक है, एक बार में ही सारी नदियाँ आपको क्या है याद हो जाएंगी दोस्तों। तो बस ठीक है, देखिए अब मेरी बात को ध्यान से सुनिए। सबसे पहले गोदावरी, देखो गोदावरी जो नदी है इसे दक्षिणी गंगा बोला जाता है। ठीक है, गोदावरी जो नदी है इसे दक्षिणी गंगा बोला जाता है। महाराष्ट्र से निकलती है और इस तरीके से ये बहती है। ये आपकी क्या है, गोदावरी नदी। गोदावरी नदी को ध्यान रखिएगा, दक्षिणी, दक्षिणी गंगा, मेरे साथ नोट करते चला करो, ठीक है, दक्षिणी गंगा कहा जाता है। और ध्यान रखिएगा इसको ना बूढ़ी गंगा भी बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है, वृद्ध गंगा भी इसको बोला जाता है, वृद्ध गंगा। ठीक है, तो ये कहाँ से निकलती है? ये आपका एक जगह पड़ती है भगवान शिव का आ, वो है ज्योतिर्लिंग त्र्यंबकेश्वर, ठीक है, त्र्यंबकेश्वर से ये ओरिजिनेट होती है। और त्र्यंबकेश्वर में कहाँ पड़ता है आपका? नासिक में पड़ता है। कहाँ पे पड़ता है? नासिक में। फिर अगला क्या दे रखा है? झेलम। अगेन जब भगवान शंकर जी आपका माता पार्वती को अमर कथा सुनाने के लिए ले जा रहे थे तो अपने साथ हर चीज़ को छोड़ते जा रहे थे। तो जम्मू कश्मीर में एक जगह है, ठीक है, वेरी नाग एक जगह पड़ती है। एक सेकंड, यहाँ पे नहीं, अरे यार सारा गड़बड़ हो गया, <clears throat> सारा गड़बड़ हो गया, रुकिएगा दोबारा से बताता हूँ, वो थोड़ा सा मेरे से गड़बड़ हो गया, सारा मिट गया। तो आप इसे नोट डाउन ज़रूर कर लीजिएगा। अब तो गड़बड़ ही हो गया, सारा मज़ा ख़राब हो गया, मैप मिट गया मेरे से, रुक जाइएगा एक मिनट, ठीक है। अब यहाँ पे जो मैं बात कर रहा था गोदावरी के बारे में, तो आपने पढ़ लिया होगा। गोदा झेलम जो है ना, यहाँ पर एक जगह पड़ती है वेरीनाग, ठीक है, वेरीनाग में आपका शेषनाग झील है। क्या है? शेषनाग झील, उससे ये ओरिजिनेट होती है, तो ये भी आपका इंडिया में पड़ती है। खास बात है, एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ये जो नदी, ये जो झेलम है ना, ये आगे चल के, ठीक है, आगे चलकर वुलर लेक से होकर बहती है। ये क्वेश्चन आया कि कौन सी नदी आपका वुलर झील से होकर बहती है। वुलर लेक जो है भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी नदी है। वुलर झील जो है भारत की मीठे पानी की सबसे बड़ी नदी है। इससे फ्लो होकर आगे पाकिस्तान में जाके चेनाब नदी से मिल जाती है। फिर गोदावरी हो गया, झेलम हो गया, अब बचा रावी। रावी जो है आपका हिमाचल प्रदेश में रोहतांग पास से ओरिजिनेट होती है। ये आपकी क्या है? रावी नदी है, ये रोहतांग से ओरिजिनेट होती है। अब पाकिस्तान, झेलम भी पाकिस्तान जाती है, रावी भी, और तो इसका आंसर ये है। अब देखो, अब मैं आपको एक बढ़िया चीज़ बता रहा हूँ, ये तो हो गया। अब इसका आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर होगा घाघरा नदी। अब जरा देखो, यहाँ पे मेन चीज़ होती है समझना, ठीक है, पढ़ाता तो हर कोई है, ठीक है, मेन चीज़ होती है समझना। अब भारत से बाहर जो नदियाँ ओरिजिनेट होती हैं उनको हम देख रहे हैं। अब पूरा इंडिया का मैप बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, केवल छोटे से मैप से ही काम चल जाएगा।
और जहाँ पे भी देखो, आप अगर देखोगे तो ना आपको हमेशा जहाँ पे भी नदियों का उद्गम स्थल होगा वहाँ पे आपको भगवान शिव का उपस्थिति ज़रूर नज़र आएगी। कैसे? देखो यहाँ पर है आपका भगवान शिव का निवास स्थान कैलाश पर्वत। आप जानते हो इस कैलाश पर्वत से सभी दिशाओं में नदियाँ निकलती हैं। जैसे इधर से निकलती है जिस पे भारत का नाम पड़ा है इंडस नदी, भारत की सबसे बड़ी नदी इंडस रिवर, इसके नॉर्थ, नॉर्थ वेस्ट से ओरिजिनेट होती है। फिर इसी की तहलटी में एक झील पड़ती है राकस झील। इस राकस झील से आपकी एक नदी निकलती है, इसको हम बोलते हैं सतलुज। इसे हम क्या बोलते हैं? सतलुज, इंडस और सतलुज। फिर इसी के ही ईस्ट से यहाँ से ये नदी इस तरीके से, इसे हम तिब्बती भाषा में बुलाते हैं सांगपो। तिब्बती भाषा में क्या बुलाते हैं? सांगपो। चाइनीज़ भाषा में इसे बुलाते हैं यार लंग जांगबो। चाइनीज़ भाषा में यारलंग जांगबो। भारत में इसे बुलाते हैं ब्रह्मपुत्रा। भारत में से क्या बुलाते हैं? ब्रह्मपुत्रा। और इसी को ही बांग्लादेश में किस नाम से बुलाते हैं? जमुना के नाम से बुलाते हैं बांग्लादेश में। बांग्लादेश में किस नाम से बुलाते हैं डियर स्टूडेंट्स? जमुना के नाम से बुलाते हैं। ओके, हम्म, ओके, क्या हुआ भाई? चलो खैर ठीक है। और ध्यान रखिएगा इसी की ही तहलटी से यहाँ से, ठीक है, इसी की तहलटी से यहाँ से आपका एक रिवर निकलती है, इसको हम काली नदी बोलते हैं और ये गंगा की एक सहायक नदी मानी जाती है और इसको हम घाघरा, घाघरा नदी के नाम से जानते हैं, ठीक है, घाघरा रिवर, ये गंगा की सहायक नदी है। ध्यान रखिएगा इसे नेपाल में काली नदी बोला जाता है, भारत में इसे क्या बोला जाता है? घाघरा नदी। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। आई होप आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी को समझ गए होंगे और सेशन को या लाइक तो कर दो, एटलीस्ट लाइक नहीं करा किसी ने अभी तक तो यह सेशन को लाइक ज़रूर करेगा। चलो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आंसर दीजिएगा, छत्रपति शिवाजी महाराज की कैपिटल कौन सी थी? जल्दी से बताएगा, छत्रपति शिवाजी महाराज जी की कैपिटल कौन थी? रायगढ़, सिंहगढ़, पुणे, नागपुर। जल्दी से बताएगा छत्रपति शिवाजी महाराज, जल्दी से बताओ इन क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। हम्म, छोटू भदौरिया, जय हिंद सर। जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। तो छत्रपति शिवाजी महाराज की, अब सिंहगढ़ का किला तो तानाजी जीत रहे थे, सिंहगढ़ के किले के सामने क्या था? रायगढ़ का किला। तो जो रायगढ़ था, रायगढ़ थी वो छत्रपति शिवाजी महाराज की कैपिटल थी। छत्रपति शिवाजी महाराज जी का जन्म कहाँ पे हुआ था? सतारा में हुआ था, ठीक है। छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म जो है यानी बर्थ है उनका कहाँ पे हुआ था? सतारा में हुआ था, ध्यान रखिएगा। ओके बिल्कुल। अगला क्वेश्चन, भारत में से निम्नलिखित में से कौन सी नदियां पश्चिमी घाटों से उत्पन्न नहीं होती? अब देखो इधर दोबारा से इधर समझना पड़ेगा। पहले तो आपको इस क्वेश्चन को करने से पहले पश्चिमी घाट और पूर्वी घाट ये मैंने आपको बताए भी थे, कल भी बताया था, लेकिन एक बार दोबारा से फिर से बता देता हूँ, ठीक है। अब देखिए क्या है, इंडिया का मैप बनाना पड़ेगा दोबारा से, ठीक है। आ, क्योंकि ऐसा ओरली बता दूंगा तो उतना शायद समझ में ना आ पाए, तो इसलिए ये मैप बन, बड़ा बन जाता है बोर्ड पे, ठीक है। अगर आप देखें इधर तो ये आपका इधर इस तरीके से ये आपका क्या है, वेस्टर्न घाट्स है, ठीक है। ये आपका क्या है, वेस्टर्न घाट्स है, और इधर आपका ये क्या है, ईस्टर्न घाट्स है। ईस्टर्न घाट्स में थोड़ा गैप है क्योंकि इधर से ये गोदावरी नदी, कृष्णा नदी और कावेरी नदी होकर गुजरती हैं, ठीक है, मतलब सागर में जाके गिरती है, इस वजह से ये इसमें क्या है, गैप है। जी कैसे ये ध्यान रखिएगा। अब कौन सी नदी आपका वेस्टर्न घाट से उत्पन्न नहीं होती है? तो देखो ये आपकी गोदावरी नदी है, वेस्टर्न घाट से हो रही है, कहाँ से? नासिक से, अभी आपको थोड़ी देर पहले मैंने बताया। कृष्णा नदी ये भी वेस्टर्न घाट से ओरिजिनेट हो रही है, कहाँ से? महाबलेश्वर से, महाबलेश्वर से, ये भी आपका महाराष्ट्र। कावेरी नदी, ठीक है, कावेरी नदी, कावेरी नदी आपका कर्नाटका में एक झील है, ताल कावेरी, ठीक है, ताल कावेरी यहाँ से ओरिजिनेट हो रही है। अब बच गया क्या? महानदी, इसका आंसर होगा, क्योंकि महानदी उड़ीसा में फ्लो करती है, ठीक है, महानदी उड़ीसा में फ्लो करती है और ये इस तरीके से आपकी महानदी पड़ती है। ये क्या है? आपकी महानदी पड़ती है। तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, महानदी। महानदी आपका कहाँ से है? तो इसे हम बोलते हैं सिम्बा की पहाड़ियाँ, सिम्बा पहाड़ी, ठीक है, सिम्बा पहाड़ी। छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायगढ़, छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर, वहाँ से तो सिम्बा हिल्स से, सिम्बा वहाँ हिल से इनका ओरिजिन होता है, सिम्बा हिल से इनका ओरिजिन होता है। महानदी पर आपका हीराकुड डैम है, ठीक है, हीराकुड डैम बना हुआ है। और ये जो हीराकुड डैम है वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट लॉन्गेस्ट डैम है, विश्व का सबसे लंबा बांध है। ये क्या है? हीराकुड डैम क्या है? विश्व का सबसे लंबा बांध है। ओके, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल संतोष कुमार साहू, हाँ बिल्कुल आप सही है। दस बजे होता है, दस एग्जैक्टली दस बजे तो नहीं शुरू होती, लेकिन हाँ दस पाँच तक शुरू हो जाती है, क्योंकि एक्चुअली क्या होता है, मेरा एक पेड बैच होता है, तो पेड बैच ख़त्म करने के बाद फिर ये लाइटिंग वगैरह सेट करनी पड़ती है, इस वजह से ये शुरू होता है। चलिए अभी तो बहुत क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, एस्चुरी। एस्चुरी क्या होता है? देखो आ, अगर नदी, ठीक है, नदी इस तरीके से छोटी छोटी धाराओं में बटकर अगर सागर से मिलती है तो इसे हम बोलते हैं डेल्टा। इसे हम क्या बोलते हैं? डेल्टा बोलते हैं, ठीक है। वर्ल्ड का जो लार्जेस्ट डेल्टा है सुंदरबन है, सुंदर सुंदरबन, ठीक है, सुंदरबन जो गंगा नदी बनाती है, सुंदरबन, ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा है, ठीक है। ये क्या है? वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा है। एस्चुरी क्या होती है? जब नदी सीधा सागर से इस तरीके से मिल जाते हैं, जैसे कोई नाला किसी नदी में गिरता है या जो नदी है वो सीधा सागर से आपका मिल जाती है, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं? एस्चुरी बोलते हैं, ठीक है। ये आपका क्या होता है? एस्चुरी बोलते हैं। तो ध्यान रखेगा, जितनी भी नदियां हमारी पश्चिम की ओर बह रही हैं, ठीक है, जैसे नर्मदा, ताप्ती, माही नदी, ठीक है, नर्मदा, ताप्ती, माही नदी, जितनी भी हमारी पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां, यानी जो नदियां वेस्ट की ओर बह रही हैं, यानी अरेबियन सी की ओर बह रही हैं, वो आपका क्या बनाती है? वो आपका एस्चुरी बनाती है, जिसे क्या बोलते हैं? ज्वार नदमुख या नदीमुख इसे हम बोलते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है आपका? ऑप्शन नंबर डी। क्या कह रहे हो सर आप? सर टॉपिक वाइज कब पढ़ाएंगे? ठीक है, हम्म, बिल्कुल टॉपिक वाइज अभी थोड़े दिनों तक तो मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करें सर, फिर उसके बाद डेफिनेटली SSB Head Constable के लिए आपको मैं टॉपिक वाइज पढ़ाऊंगा। अभी क्या है ना, ये जैसे Indian Territorial Army है, इसका भी एग्जाम है, दोनों का ना जो एग्जामिनेशन का पैटर्न है वो एक जैसा है, ठीक है। तो अभी इसका 26 सितंबर को एग्ज़ाम है, इस वजह से मैं आपको मॉक टेस्ट करा रहा हूँ। इसमें आपको history, geography, polity, science, current affairs सब क्वेश्चंस करने को मिलेंगे। एक बार 26 सितंबर को ये एग्ज़ाम हो जाएगा, फिर प्योरली हम SSC Head Constable की करेंगे, जिसमें हम टॉपिक वाइज पढ़ाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, जरा इस क्वेश्चन का आंसर दो, देखते हैं कौन इसका आंसर देता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन लग रहा है मेरे को। लेट्स सी कौन इसका आंसर देगा सही से। हम्म अब ये थोड़ा सा ना, थोड़ा सा टिपिकल है, थोड़ा सा। और अगर आपको सेशन अच्छा लगता है और मेरे द्वारा क्वेश्चन को एक्सप्लेनेशन मेरा अच्छा लगता है, मैं जिस तरीके से समझाता हूँ आप अगर वो समझ में आता है तो भाई सेशन को लाइक ज़रूर करेगा। लीजिए क्वेश्चन ये आपके सामने ये रहा कि भाई आपको बताना भारत के कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश सीमा का निर्माण करते हैं। जूम करूं? अरे सही दिख रहा है सर, ओके अभी तो सही दिख रहा है, जूम करने की तो कोई ज़रूरत नहीं है, बढ़िया दिख रहा है क्वेश्चन बेटा। देखा, अरे शिल्पी बच्चे मैं खुद देख रहा हूँ यहाँ पे सही दिखाई दे रहा है। जल्दी से बताओ क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। इतना आप आंसर दीजिए, मैं इंडिया का मैप ड्रॉ कर लेता हूँ। इतना आप आंसर दीजिए फिर आपको समझाऊंगा, ठीक है। हाँ जी, क्या दिया आंसर? मे बी ए और सी। ओके, अब जरा ध्यान से सुनो। सबसे पहले बात करते हैं किसकी, इंडिया की लैंड बाउंड्री की। तो इंडिया की लैंड बाउंड्री यहाँ से शुरू होती है, ठीक है। ये इंडिया की क्या है, लैंड बाउंड्री है, यानी भूमि सीमा, ठीक है। ये इंडिया की क्या है, लैंड बाउंड्री है, यानी भूमि सीमा। इंडिया की जो लैंड बाउंड्री है, ठीक है, वो कितनी है, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। ओके, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। ध्यान रखिएगा, भारत की जो भूमि सीमा है वो कितनी है, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर भारत की क्या है, भूमि सीमा है, ठीक है। उसके बाद ध्यान रखिएगा, अब बात करते हैं किसकी, भारत की तटीय सीमा की, ठीक है। तो भारत की तटीय सीमा यहाँ से शुरू होती है। ये क्या है, भारत की तटीय सीमा यानी कोस्टल बाउंड्री। अगर मुख्य भूमि पे मैं बात करूं, ठीक है, मुख्य भूमि पे मैं बात करूं तो ये आपकी जो बैठती है मुख्य भूमि पर इसकी जो है आपकी 6100 किलोमीटर है, ठीक है, 6100 किलोमीटर है और इसको 9 राज्य इसका निर्माण करते हैं, ठीक है, 9 राज्य इसका निर्माण करते हैं, जिसमें सबसे लंबी आपकी किसकी है, गुजरात की पड़ती है। किसकी पड़ती है, गुजरात की पड़ती है सबसे लंबी। 9 राज्य इसका निर्माण करते हैं। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि भाई भारत के पास आपका आई द्वीप समूह भी है, ठीक है, द्वीप समूह। अब यहाँ पर आपका क्या है, अंडमान है, यहाँ पर आपका क्या है, लक्षद्वीप है। तो एक यूनियन टेरिटरी और ये दूसरी यूनियन टेरिटरी, कुल मिला के जो भारत की टोटल कोस्टल बाउंड्री हो जाती है, टोटल अगर द्वीपों को मिला दें तो 7,516 किलोमीटर हो जाती है। द्वीपों को मिलाकर भारत की कुल भूमि सीमा कितनी हो जाती है, 7,516 किलोमीटर हो जाती है, ठीक है। हम्म फिर ध्यान रखिएगा <clears throat> एक चीज़ है, पुदुचेरी आपने नाम सुना है, पुदुचेरी। पुदुचेरी जरा 3 जगह यूनियन टेरिटरी है। यहाँ पे पुदुचेरी को माहे आपका बोला जाता है केरला में, और यनम आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है यनम, और कराईकल आपका किस में पड़ता है, कराईकल आपका तमिलनाडु में पड़ता है। तो इस बेसिस पे देखें तो कितनी यूनियन टेरिटरी होगी, 1 2 3 4 5। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। समझ आ गया क्वेश्चन आप लोगों को, जरा बताइएगा ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ आ गया दोस्तों? ओके, हाँ जी, समझ आ गया आपको क्वेश्चन ये। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए, कि भाई 9 राज्य हैं और 5 केंद्र शासित प्रदेश हैं। भारत में सबसे लंबी तटरेखा गुजरात की है, सबसे छोटी जो कोस्टल बाउंड्री है वो गोवा की है, ठीक है। और भारत के 9 स्टेट बाउंड्री बनाते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दुनिया का, दुनिया के सबसे बड़े बांधों में से एक, सबसे बड़ा बांध नहीं है, थोड़ा हिंदी में गलत हो गया है कि दुनिया के सबसे बड़े बांधों में से एक नागार्जुन बांध आपका कौन सी नदी पे बना हुआ है, ठीक है। नागार्जुन बांध आपका कौन सी नदी पर बना हुआ है, ठीक है। क्या हुआ राहुल शुक्ला, समझ नहीं आया सर आपको? जल्दी से बताओ किस पे बना हुआ है, और सेशन को लाइक ज़रूर करेगा, और अगर आप शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं। जल्दी से बताओ what will be the answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? कावेरी नदी, इंडस नदी, गोदावरी नदी, क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर? जल्दी से बताइएगा what will be the answer of this question. Okay, तो ध्यान रखिएगा एक चीज़, एक सेकेंड, ठीक है। कावेरी नदी पर आपका पड़ता है मेट्टूर डैम। कई बार एग्जाम में पूछा गया कि मेट्टूर बांध किस पे बना हुआ है, ठीक है। इंडस नदी पर तो कोई बांध नहीं है, उसके सिंधु नदी पर इंडिया बांध नहीं बना सकता। कृष्णा नदी पर आपका नागार्जुन सागर है। कृष्णा नदी पर आपका कौन सा पड़ता है? नागार्जुन सागर पड़ता है। और आपका गोदावरी पे पड़ता है जायकवाड़ी, जायकवाड़ी प्रोजेक्ट पड़ता है, ठीक है, जायकवाड़ी प्रोजेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, अगर आप में से जिनका Territorial Army का एग्ज़ाम है, आप एक बार लिस्ट ऑफ डैम्स को ज़रूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि ये एक तरीके का टिपिकल क्वेश्चन है जो अक्सर हर टाइप के एग्ज़ाम में आता है कि कौन सी नदी पे कौन सा डैम बना हुआ है। अब जैसे कावेरी नदी पर एक वाटरफॉल पड़ता है, ठीक है, वाटरफॉल पड़ता है कावेरी नदी पर, इसका नाम है शिवा समुद्रम। ये इंडिया का सेकंड हाईएस्ट वाटरफॉल है, शिवा समुद्रम वाटरफॉल पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल कृष्णा नदी इसका राइट आंसर है। 26 जनवरी को भारत का संविधान जब लागू हुआ था तो भारत क्या था? लोकतांत्रिक डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। यहाँ पे थोड़ा हिंदी में ना ये जिस फॉर्मेट को यूज़ कर रहा हूँ तो उसमें शायद ये गड़बड़ हो रही है, ठीक है। लोकतांत्रिक और गणराज्य था यानी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, या सॉवरन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक था, सॉवरन सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक था, या sovereign secular socialist democratic republic था। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। ओके, ये आपका मेरे ख्याल से तेलंगाना में पड़ता है नागार्जुन सागर, या तेलंगाना या आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पर पड़ता है। बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि जब भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। Democratic republic, sovereign democratic republic, sovereign secular democratic republic, sovereign socialist democratic republic. तो ये आपका प्रियम्बल में दे रखा है, ठीक है, यानी प्रस्तावना। Okay, it is given in preamble. Preamble को हम हिंदी में बोलते हैं प्रस्तावना। हमारी एनसीईआरटी की बुक में लिखा रहता था ना, हम भारत के लोग भारत को संप्रभु समाजवाद लोकतांत्रिक संप्रभु समाजवाद धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणतांत्रिक देश घोषित करते हैं। तो एक्चुअली हमारे प्रियम्बल में अभी तक एक ही बार संशोधन किया गया है या चेंज किया गया है, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है, 1976 के द्वारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में तीन वर्ड्स को जोड़ा गया था। प्रियम्बल में कितने जो वर्ड्स को जोड़ा गया था? तीन वर्ड्स को। नंबर वन आपका सोशलिस्ट, ठीक है, नंबर वन आपका सोशलिस्ट यानी समाजवादी, ठीक है, समाजवादी। फिर सेकुलर, ओके, सेकुलर वर्ड को जोड़ा गया था। सेकुलर वर्ड यानी धर्म निरपेक्ष, ठीक है, धर्म निरपेक्ष, इसको जोड़ा गया था। फिर एक तीसरा जोड़ा गया था unity and integrity, unity and integrity यानी एकता एवं अखंडता, ठीक है, एकता एवं अखंडता, ठीक है, इसको जोड़ा गया था। तो अगर देखा जाए तो ये आपके कब, ये तीन शब्द कब जोड़े गए? बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में जोड़े गए। इसका मतलब ये था कि भाई जब भारत का संविधान लागू हुआ था उसमें आपका सेकुलर वर्ड नहीं था, ओके, ना ही सोशलिस्ट वर्ड था, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अब बताइएगा किस अनुच्छेद में न्यायपालिका और कार्यपालिका का शक्तियों का विभाजन कहा जाता है? तो देखो अनुच्छेद बावन में तो बताया जाता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा, there shall be a president of India, ध्यान रखिएगा, भारत का एक राष्ट्रपति होगा, there shall be a president of India, president of India, ठीक है, कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। इस क्वेश्चन का आंसर है अनुच्छेद 50। ये आपका जो है ना, ये आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी director principle of states policy से दिया गया है, ठीक है। Option number option number C इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, जल्दी से बताओ, मनी बिल आपका कौन से, ठीक है, मनी बिल आपका कौन से अनुच्छेद में दिया गया? मनी बिल को हम बोलते हैं धन विधेयक, तो ध्यान रखिएगा मनी बिल के बारे में ध्यान रखिएगा। मनी बिल आपका 110 में दे रखा है और ये केवल लोकसभा, ठीक है, इसे केवल लोकसभा में ही प्रस्तुत करना होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, केवल लोकसभा में ही इसको प्रेजेंट किया जाता है। इसी तरीके से एक और होता है आपका आर्टिकल वन वन ट्वेल्व, अनुच्छेद 112। अनुच्छेद 112 में आपका क्या दे रखा है? बजट दे रखा है। और ध्यान रखिएगा बजट भी केवल लोकसभा में ही प्रेजेंट करना होता है, बजट केवल लोकसभा में ही प्रेजेंट करना होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, which of the following bulwark against personal freedom. तो आर्टिकल 32 में जो से हम भारतीय संविधान की आत्मा बोलते हैं, अगर कुन जो स्टूडेंट्स हैं जो SSB Head Constable की प्रिपरेशन कर रहे हैं और उन्हें ये सारी चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, तो आपको मैं एडवाइस देता हूँ, सुझाव दूँ दे सकता हूँ, मानना या ना मानना आपके ऊपर है।
कि आप हमारे लाइव बैचेस को ज्वाइन करिए। उसमें इन सारी चीज़ों को सिद्धांत यानी कंसेप्ट वाइज प्रॉपर नोट्स बनवा के और क्वेश्चन प्रैक्टिस करवा के आपको करवाया जाएगा, तो उसको आप ज़रूर ज्वाइन करिएगा। पंद्रह सितंबर से हमारा बैच शुरू हो रहा है। लेक्चर के अंत में उस बैच को कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्या उसका प्राइस होगा, इसके बारे में मैं जानकारी दूंगा। तो ध्यान रखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा रिट व्यक्तिगत स्वतंत्रता, तो ध्यान रखिएगा बिना कानून के आप किसी भी व्यक्ति को कैद में नहीं रख सकते। पुलिस किसी पर्सन को अरेस्ट करती है तो 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के आगे पेश करना ही होता है, नहीं तो पुलिस पे भी क्या लगाया जा सकता है, हैबियस कॉर्पस लगाया जा सकता है। क्या लगाया जा सकता है? Habeas corpus. 117 में तो आपका फाइनेंशियल बिल है। फिर आपका कोई सरकारी अधिकारी या सरकारी कार्यालय उसे जो काम दिया गया, जैसे म्यूनसिपालिटी को काम दे रखा है कि भाई आपको साफ़ सफाई कर रहे और वो साफ़ सफाई नहीं करे और जिससे गंदगी फैले और आपका जो जीने का अधिकार है, फंडामेंटल राइट है, उसका अतिक्रमण हो, उसका उल्लंघन हो, तो ऐसी कंडीशन में आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं और मैंडामस रिट को इशू करवा सकते हैं। इसमें क्या है कि जो आपका कोर्ट है वो सरकारी कार्यालय या सरकारी अधिकारी को आदेश देगी कि आपकी जो ड्यूटी है आप उसे करिए, अन्यथा हम आपके अगेंस्ट एक्शन लेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। <clears throat> अगला क्वेश्चन, वह राज्य जिसके पास सबसे अधिक सीट है। देखो राज्यसभा में जो सीटों को निर्धारित किया जाता है वो जनसंख्या के आधार पर निर्धारित किया जाता है और उत्तर प्रदेश ऐसा राज्य है, अगर उत्तर प्रदेश को हम देश बना दे तो विश्व का पांचवा सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश बन जाएगा। तो उत्तर प्रदेश में राज्यसभा की सीटें हों चाहे लोकसभा की सीटें हों, सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें तो उत्तर प्रदेश में हैं अस्सी और राज्यसभा की सीटें हैं उत्तर प्रदेश में इकतीस, सबसे ज़्यादा ये सीट पड़ती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर बी इसका क्या है, राइट आंसर है। ठीक है, हाँ बिल्कुल। अब है टंगस्टन। टंगस्टन क्या होता है? टंगस्टन आपका बल्ब के फिलामेंट में यूज़ किया जाता है। ठीक है, टंगस्टन को इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि इसका काफ़ी हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। इसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस का इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है, यानी पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस पे जाके ये पिघलना शुरू होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन आपका, प्रकाश विक्षेपण की स्थिति में सबसे छोटी तरंग दैर्ध्य, ठीक है, सबसे छोटी जिसकी शॉर्ट वेवलेंथ होती है उसका क्या होता है? देखो आ, आपको पता ही है कि ये प्रकाश का डिस्पर्जन ऑफ लाइट क्या होता है कि भाई अगर किसी प्रिज्म में से, ठीक है, प्रकाश की एक सफ़ेद किरण को गुजारा जाए तो वो अपने पथ से विचलित हो जाएगी और सात रंगों में बट जाएगी। कितने रंगों में बट जाएगी? सात रंगों में।
विबग्योर बना देगी। तो जो रेड कलर है इसकी वेवलेंथ सबसे अधिक होती है, तो इसलिए ये सबसे कम विचलित होती है। इसकी वेवलेंथ सबसे अधिक होती है इसलिए ये सब अपने पाथ से सबसे कम डिफ्लेक्ट होती है। विबग्योर की वेवलेंथ सबसे कम होती है तो ये अपनी जो आ, अपने पाथ से सबसे ज़्यादा विचलित होती है। तो यहाँ किसकी बात कर रहा है, यहाँ पे छोटी तरंग दैर्ध्य की बात कर रहा है। किसकी? शॉर्टेस्ट वेवलेंथ। तो शॉर्टेस्ट वेवलेंथ जो होगी वो क्या हो गया, उसकी स्पीड कम हो जाएगी और वो सबसे ज़्यादा अपने पथ से विचलित होगी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। ए कैसे होगा, एक्सेलरेटेड। अगर प्रिज्म से इसकी स्पीड को निकालेंगे तो वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी ना। ऑप्शन नंबर ए बता रहे हो, नहीं, ठीक है। Option number B slow down हो जाएगी, स्लो होने पे तो उसकी वेवलेंथ कम हुई है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। इंडिया का जो लॉन्गेस्ट बॉर्डर है वो किसके साथ है, तो भारत का सबसे लंबा बॉर्डर है आपका किसके साथ, बांग्लादेश के साथ, चार हज़ार छियानवे किलोमीटर। और ध्यान रखिएगा कौन कौन से राज्य बनाता है, वेस्ट बंगाल, आसाम, ठीक है, आसाम और आपका मेघालय, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ठीक है। ये आपका किसके साथ बाउंड्री बनाता है, बांग्लादेश के साथ। चाइना के साथ कितनी है, तीन हज़ार तीन सौ अड़तालीस किलोमीटर। इसमें लद्दाख यूनियन टेरिटरी बनाती है, फिर आपका उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम और आपका अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, ये बाउंड्री बनाता है। पाकिस्तान के साथ कितनी है, उनतीस सौ किलोमीटर। इसके साथ कौन कौन सा बनाता है पाकिस्तान के साथ, गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख, दो यूनियन टेरिटरी बनाती हैं, ठीक है। भूटान के साथ कितना है, भूटान के साथ 605 किलोमीटर है। और भूटान के साथ हमारा वेस्ट बंगाल, सिक्किम, ओके, आसाम, ऐसे आपको याद होना चाहिए, आसाम और आसाम के साथ साथ अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। और इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा, बांग्लादेश इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सबसे हाईएस्ट पीक सतपुड़ा। अब अगर यहाँ पे इस तरह के से आप देखो, ये भारत का प्रायद्वीप भारत का हिस्सा है, तो यहाँ पर ऐसे विंध्याचल पड़ता है, यहाँ पर ऐसे सतपुड़ा पड़ता है, ये विंध्याचल है, ये सतपुड़ा है, इधर अरावली पड़ता है, ये आपका वेस्टर्न घाट पड़ता है और ये आपका ईस्टर्न घाट पड़ता है, ठीक है। तो ध्यान रखो मेरी बात ध्यान से सुनो, जो आपकी अरावली पर्वतमाला की जो सबसे ऊंची चोटी है अरावली की, वो है आपकी गुरु शिखर। अरावली पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी क्या है? गुरु शिखर। ठीक है, फिर बात करें आपका किसका, आ, इसका आ, ये वेस्टर्न घाट की, तो वेस्टर्न घाट की यहाँ पे पड़ती है, इसका नाम है अनाईमुडी। ठीक है, इसका नाम क्या है? अनाईमुडी। जिंदागाड़ा पीक यहाँ पे पड़ती है। ठीक है, ये आपकी पूर्वी घाट यानी ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी है, ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी है। और सतपुड़ा, सतपुड़ा की यहाँ पे पड़ती है धूपगढ़। धूपगढ़ क्या है? सबसे ऊंची चोटी है आपकी सतपुड़ा पर्वतमाला की। बहुत बेहतरीन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ पे है? तो देखो पेरिस में आपका किसका मुख्यालय पड़ता है? यूनेस्को का पड़ता है। और यूनेस्को ने अभी हाल ही में एक टेम्पल को भारत में हेरिटेज का स्टेटस दिया, उससे पहले धोलावीरा को दिया था। जिनीवा में आपका W H O, W T O, Red Cross, इन सब के हेडक्वार्टर पड़ते हैं। ठीक है, ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स किसकी राजधानी है? बेल्जियम की राजधानी है। किसकी राजधानी? बेल्जियम की। और इस क्वेश्चन का आंसर आपका ब्रुसेल्स है। ब्रुसेल्स में आपका यूरोपियन यूनियन का तो हेडक्वार्टर है, साथ ही साथ North Atlantic Treaty Organisation NATO का भी हेडक्वार्टर आपका कहाँ पे पड़ता है? ब्रुसेल्स में पड़ता है। नेटो का भी हेडक्वार्टर किस में पड़ता है? ब्रुसेल्स में पड़ता है। हाँ, सद्भावना पीक, गुडविल पीक विंध्याचल की पड़ती है। ठीक है, हम्म, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत सॉरी सबसे स्टेबल, तो ये जो ऑस्मियम है ना, ठीक है, ऑस्मियम जो आप देख रहे हो, ये इसका आंसर है। सबसे भारी धातु होती है ये, ठीक है, हैवीएस्ट मेटल, सबसे भारी धातु होती है, हैवीएस्ट मेटल इसे बोला जाता है, ठीक है, ऑस्मियम को। ओके, लिथियम जो होती है, ठीक है, लिथियम जो होती है सबसे हल्की धातु होती है, ठीक है, सबसे हल्की धातु होती है आपकी कौन सी, यानी लाइटेस्ट मेटल आपका क्या होता है? लिथियम होता है। ओके, टंगस्टन में, एल्यूमिनियम में स्पीड ऑफ साउंड कई बार आता है, स्पीड ऑफ साउंड सबसे ज़्यादा किस में होता है आपका? एल्यूमिनियम में होता है। कितना होता है स्पीड ऑफ साउंड आपका? Six four two zero metre per second. और टंगस्टन के बारे में तो जानते हो, इसका हाईएस्ट क्या होता है, सबसे ज़्यादा क्या होता है इसका मेल्टिंग पॉइंट होता है। इस क्वेश्चन का आंसर है ऑस्मियम, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ऑस्मियम इस क्वेश्चन का आंसर है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आई होप आपको सेशन अच्छा लग रहा हो, और अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा।
हम्म चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सबमरीन में सरफेस को पर चीज़ सतह पर, पानी की सतह पर चीज़ों को देखने के लिए किस और यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो सबमरीन में जो जिस यंत्र का उपयोग किया जाता है उसको बोलते हैं पेरिस्कोप। और ये आपका किस पे चलता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल, ठीक है, total internal reflection, total internal reflection पर ये वर्क करता है, ठीक है। Fathometer, okay, depth of sea, ठीक है, depth of sea, okay, depth of sea आपका किससे मेजर किया जाता है? फैदोमीटर। इसमें क्या यूज किया जाता है? Sonar, sound navigation and ranging, sonar को यूज किया जाता है। किसको यूज किया जाता है? सोनार को। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपका क्या होगा? पेरिस्कोप होगा। इसका आंसर क्या होगा आपका? पेरिस्कोप। तो भाई एक बार बताओ, सेशन अच्छा लग रहा है? हाँ, एग्जाम में पेपर हिंदी में भी होगा बेटा, Territorial Army का हो चाहे एसएसबी का हो। तो आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा है बताइएगा ज़रा, और सेशन अगर आपको अच्छा लग रहा है तो सेशन को लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। अभी तो और क्वेश्चन है, अभी तो करंट अफेयर भी आएगा, ठीक है। आपने देखा होगा हिस्ट्री भी करी, पॉलिटी भी करी, साइंस भी करी, ज्योग्राफी भी करी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पहली लोकसभा का गठन कब हुआ था? तो ध्यान रखिएगा, पहली लोकसभा का गठन आपका अप्रैल उन्नीस सौ बावन में हुआ था। लोकसभा हो या राज्यसभा हो, दोनों का ही आपका अप्रैल 1952 में, दोनों ही साथ बनी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कैलाश मानसरोवर के लिए कौन से पास की? तो देखो ये नाकुला पास आपका कहाँ पे पड़ता है? सिक्किम में पड़ता है, ठीक है। और शिपकिला पास आपका हिमाचल प्रदेश में पड़ता है। और यहाँ से सतलुज जो नदी है, ठीक है, सतलुज जो नदी है भारत में एंटर करती है। बनिहाल पास आपका जम्मू और कश्मीर में है, ये जम्मू को कश्मीर से जोड़ता है। और इसका आंसर है लिपुलेख पास, ये आपका उत्तराखंड में पड़ता है। लिपुलेख पास आपका कहाँ पड़ता है? उत्तराखंड में पड़ता है। और कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए यहीं से जाता है, ठीक है। हम्म चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अब ये आपका क्या आ गया है? करंट अफेयर्स आ गया, ध्यान रखिएगा। अब क्या है आपका? करंट अफेयर्स है। तो अभी इंटरनेशनल आईएसएसएफ, ठीक है, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन का क्रोएशिया में वर्ल्ड कप हुआ है ओसीजैक में। क्रोएशिया एक यूरोपियन कंट्री है, तो उसमें भारत की तरफ से स्वर्ण पदक किसने जीता है? तो उनका नाम है राही सरनोबत, ठीक है, उनका नाम क्या है? राही सरनोबत उनका नाम है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
CDS का क्लास रुनीत राणा सर रात को नौ बजे है, उसमें आपको मैं करंट अफेयर कराऊंगा। इब्राहिम राइसी, ठीक है, इब्राहिम राइसी आपके किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो ध्यान रखिएगा आपके ईरान के प्रधानमंत्री बने हैं। इसी तरीके से इजराइल के पूछे जा सकते हैं आपसे, इटली के पूछे जा सकते हैं और स्वीडन के और स्वीडन के पूछे जा सकते हैं, क्योंकि वहाँ के भी क्या हुए हैं, प्रधानमंत्री चेंज हुए हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सतत विकास रिपोर्ट सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स, ठीक है, में भारत की रैंक क्या है? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स में भारत की रैंक 120 है। ओके, सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स आप लोगों के लिए एक छोटा सा होमवर्क है, क्योंकि मैं देखता हूँ कि वीडियो ख़त्म होने के बाद कोई भी वीडियो पे बहुत ही कम लोग कमेंट करते हैं। आपको बस इतना सा बताना है कि ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंडेक्स रिपोर्ट जो 2021 है, इसमें प्रथम स्थान यानी टॉप कौन से देश ने करा है, इसका जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइएगा, मेरे को भी देखूं आप लोग कितनी हमारी बात को मानते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मेरी क्लास पूरे एक घंटे होगी क्योंकि मैं आपका टाइम बिल्कुल पूरा यूटिलाइज करना चाहता हूँ। ठीक है, आ, ये है आपका AIBA, इसे हम बोलते हैं इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन। तो पहली भारतीय महिला जो इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की कोच कमेटी में चुनी गई हैं, उनका नाम है डॉक्टर टडांग मीनू। ठीक है, डॉक्टर टडांग मीनू उनका नाम है। Option number A will be the right answer. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, 2021 में सेंट्रल यूरोपियन यूनिवर्सिटी का ओपन सोसाइटी प्राइज़, अभी के देखें तो कोविड अभी भी है, हमें पूरी सेफ्टी उसकी रखनी चाहिए। वैक्सीन ज़रूर लगवा लीजिएगा, मैंने तो खुद दो वैक्सीन मेरे लग चुके हैं, लेकिन फिर भी पूरी सेफ्टी बरतनी चाहिए। एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि केरल की भूतपूर्व स्वास्थ्य मंत्री थी के के शैलजा, उन्होंने काफ़ी अच्छा काम करा था, लेकिन उसके बाद इन्हें दोबारा मंत्री नहीं बनाया गया इस और इस वजह से न्यूज़ में थी। और दूसरा कि जो यूरोपियन यूनियन की यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूरोपियन यूनिवर्सिटी, उन्होंने इन्हें इसके वजह से कि उन्होंने कोविड में बहुत अच्छा काम करा था, केरला में फर्स्ट वेव में बहुत कम केसेस थे, ऑक्सीजन की कमी नहीं थी, इवन सेकंड वेव में भी ऑक्सीजन की वहाँ कोई कमी नहीं थी, तो इसलिए क्या दिया गया, आपका ओपन सोसाइटी प्राइज़ दिया गया है। ओके, हम्म, अरे राहुल शुक्ला सर, फिनलैंड को सर सफ़ेद हाथियों का देश नहीं कहते हैं, फिनलैंड को हज़ार झीलों का देश बोलते हैं। लैंड ऑफ वाइट एलिफेंट, सफ़ेद हाथियों का देश बैंकॉक, सॉरी थाईलैंड को बुलाते हैं, जिसकी राजधानी बैंकॉक है। ठीक है, ध्यान रखना सर। अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो जम्मू कश्मीर की एक लड़की जो भारतीय वायुसेना में टच स्काई विद ग्लोरी, ठीक है, जिन्होंने क्या जीता है भाई, स्कोरी ग्लोरी करी है, यानी माव्या सुडान, ये भारत की पहली ऐसी महिला फाइटर पायलट यानी युद्धक पायलट है जो जम्मू कश्मीर से हैं। रुबेदा आलम मैम, ये जम्मू कश्मीर से पहली भारतीय पुलिस सेवा आईपीएस ऑफिसर हैं, अभी 2019 के बैच में सिलेक्ट हुई हैं। दीपशिखा चेत्री सिक्किम, सिक्किम की तरफ से इंडियन आर्मी ज्वाइन करने वाली ये महिला है। Waheeda Prism Khan army medical corps Jammu Kashmir की हैं और आर्मी मेडिकल कोर में जाने वाली ये पहली महिला है, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को ध्यान करना चाहिए और इस तरीके से होना चाहिए। ओके, हाँ बिल्कुल, राहुल शुक्ला फिनलैंड प्रथम स्थान पे। ओके, आ, सदी के फिलैंथ्रोपिस्ट अवार्ड, तो ये किसे दिया गया? जमशेद जी रुस्तेम जी डाट टाटा को दिया गया, जे आर डी टाटा को आपका क्या दिया गया है? फिलैंथ्रोपिस्ट, यानी सबसे बड़ा परोपकारी लोगों में, क्योंकि बहुत सारा डोनेशन देते हैं, तो जे आर डी टाटा को ये टॉप अवार्ड दिया गया है, ठीक है। यूनियन डिफेंस मिनिस्टर ने अभी हमारा जो I N S Vikrant बन रहा है, जिसको हम खुद बना रहे हैं, फर्स्ट इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट कैरियर, तो 2022 तक ये बन के तैयार हो जाएगा। 2022 इसलिए हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे आज़ादी के पूरे 75 साल हो जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा 2022 में भी हमारा जो न्यू पार्लियामेंट है वो बन के तैयार हो जाएगा, न्यू पार्लियामेंट, ठीक है। फिर सेंट्रल विस्ता, सेंट्रल विस्ता जो पूरा आ, सेंट्रल दिल्ली का आपका रिनोवेशन हो रहा है 2022 में ही इसरो, ठीक है, इसरो आपका अपना पहला मैन मिशन करेगा इसरो, जिसका नाम क्या है? गगनयान, ठीक है। 2022 में ही हमारा एक डीप ओशन मिशन है जिसका नाम है समुद्र यान, जिसका नाम क्या है? समुद्रयान, ठीक है। इस तरीके से आपको याद होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दिहांग पटकई, देखो आसाम है ना, ठीक है, आसाम ने 5 जून एनवायरनमेंट डे इस साल अपना छठा नेशनल पार्क डिक्लेयर करा है, रायमोनिया, ठीक है, रमोई नेशनल पार्क। और सातवां जो 9 जून को करा है, नौ जून को करा है सातवां नेशनल पार्क, वो कौन सा है आपका? दिहांग पटकई। और दिहांग पटकई आपका किस में पड़ता है? आसाम में। तो आसाम में कुल नेशनल पार्क की संख्या कितनी है? 7 हो गई है, ठीक है। हम्म, हाँ बिल्कुल, ह्यूमन मिशन। निम्नलिखित में से किसने अपना नाम फ्रेंच ओपन में से वापस ले लिया था? तो नोआमी ओसाका ने ले लिया था, ठीक है। और ध्यान रखिएगा इसी फ्रेंच ओपन में, ठीक है, इसी फ्रेंच ओपन में रॉजर रॉजर फेडरर, ठीक है, रॉजर फेडरर ने भी अपना नाम वापस ले लिया था क्योंकि वो क्या हो गए थे? इंजर्ड हो गए थे, ठीक है, इंजर्ड हो गए थे। और जो राफेल नडाल है, ठीक है, राफेल नडाल जो है, ठीक है, राफेल नडाल ने क्या करा था? राफेल नडाल ने अपना नाम किससे वापस लिया? विम्बलडन से नाम वापस लिया, विम्बलडन और ओलंपिक में से अपना नाम को वापस लिया था, ठीक है, राफेल नडाल ने। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला question, national human right commission के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अध्यक्ष कौन बने हैं? अरुण कुमार मिश्रा जी बने हैं। कौन बने हैं? अरुण कुमार मिश्रा जी। तो कैसा लगा आपको सेशन ज़रूर बताएगा। ध्यान रखिएगा ये SSB Head Constable का बैच है, ये 15 सितंबर से शुरू हो रहा है। आप इस बैच को ज़रूर ज्वाइन करिए, इससे आपको आपके एग्जामिनेशन में बहुत फ़ायदा होगा। पूरी प्रॉपर आपको कंसेप्ट वाइज इसमें पढ़ाया जाएगा। बाकी दूसरी चीज़ है कि आज है इंटरनेशनल लिटरेसी डे, तो इसी वजह से हमारे जितने भी महापैक है उस पर आपको बहुत बिगेस्ट, सबसे लोवेस्ट प्राइजेस पे आज आपको क्या मिलेगा? डिस्काउंट मिलेगा, सबसे लोवेस्ट प्राइजेस पे। तो ध्यान रखिएगा, आपको इसके लिए क्या यूज़ करना है, इसके लिए आपको यूज़ करना है capital U one nine one, capital U one nine one discount code को यूज़ करो और इसमें आज आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। क्या मिलेगा? Maximum discount. महापैक जो है, जैसे डिफेंस महापैक आप देख रहे हो, ये 12 महीने का है हमारे पास और 6 महीने का है। इसको आप परचेज़ करेंगे महापैक को तो आपको आज सबसे कम प्राइसेस मिलेगा। एक साल तक जितने भी हमारे लाइव बैचेज हैं, टेस्ट सीरीज़ हैं, ई बुक्स हैं, वीडियो कोर्स हैं, वो आपको मिलेंगे इसमें 6 महीने तक। तो आज ही ज्वाइन करें, capital U one nine one discount code को यूज़ करें, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट एटलीस्ट 77% तो डिस्काउंट मिलेगा ही। और बाकी मैं आपको बता देता हूँ कि आप कैसे इस बैच को परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको विज़िट करना पड़ेगा, ओके, इसके लिए आपको विज़िट करना पड़ेगा, एक सेकेंड, ओके ओके, इसके लिए आपको विजिट करना पड़ेगा अड्डा टू फोर सेवन डॉट कॉम पर, ठीक है। जैसे ही आप अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम पर जाते हैं, यहाँ पे आप डालिएगा एस एस बी, ठीक है, हेड कांस्टेबल, ठीक है, तो आपका ये बैच आ जाएगा SSB Head Constable का। तो ये आपको देखो 7,999 का पड़ रहा है बैच, ठीक है। लेकिन अगर आप इसमें यूज़ करेंगे यू वन नाइन वन और इसे अप्लाई करोगे तो आपको मात्र 1840 रुपये का बैच मिल जाएगा। कितने का मिल जाएगा? 1840 रुपये का। दूसरी चीज़, डिफेंस महापैक अगर आप लोगे तो डिफेंस महापैक लेने से आपको सारे बैचेस हमारे मिलेंगे, 12 महीने तक टेस्ट सीरीज़ मिलेगी। या आप डिफेंस महापैक, इसमें आपको देखिए बाईस सौ चौवन आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, चालीस सौ पचास आपको वीडियो लेक्चर, एक सौ चार ई बुक्स, तीन सौ सत्तर घंटे की live classes, AFCAT, C D S, I net, C A P F, Airforce, X Y group, S S B head constable BSF head constable, सारी चीज़ मिलेगी। एक साल तक आपको हमारी सारी सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी। तो देखिए दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का, लेकिन आज आपका इंटरनेशनल लिटरेसी डे पर इस पर काफ़ी हैवी डिस्काउंट चल रहा है, तो ध्यान रखिएगा। आप कैपिटल यू वन नाइन वन को यूज़ करिए, अप्लाई करें तो आपको पच्चीस सौ रुपये का पड़ेगा। कितने का पड़ेगा? पच्चीस सौ रुपये का, यानी ओनली ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड में, ठीक है। वैसे पच्चीस सौ रुपये मान लीजिए, क्योंकि तीस रुपये का क्या है, ओके, ओनली ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में पूरे एक साल तक आपको हमारी सारी सर्विसेज मिलेंगी, यानी टू हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ। अगर देखा जाए तो टेन रुपीज़ पर डे के हिसाब से भी आपका कम पड़ेगा। तो उसको आज ही ज्वाइन करें। और पेड क्लास कब से चलेंगी? आपका पेड क्लास आपकी चलेंगी पंद्रह फरवरी से, और यूट्यूब की टाइमिंग हैम्पर नहीं होगी, इस क्लास के बाद ही आपकी पेड क्लास होगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा। अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर defence adda के बारे में बताइएगा। सेशन को शेयर और लाइक ज़रूर करेगा। पीडीएफ आपको कमेंट सेक्शन में ही मिल जाएगी। तब तक के लिए सभी को मेरी तरफ से जय हिंद, जय Bharat, God bless you all, bye bye.